एक पूरा घर लेके घूम रहे हैं पचास लाग रुपे इस पे लग चुका है वीडियो लाजमी हैं तक देखना सब्सक्राइब करना इसी चैनल पे इसका डिटेल रिव्यू आएगा अच्छा इसमें बैड भी है पाथ्रूम भी है किचन भी है शावर ले सकते हैं पूरा घ घर है ठीक है बड़े मज़ी की वीडियो होने वाली है लाजमी हैं तक देखना पचास लाग रुपे लग चुका है यह बाइक बाइक नियुता जैसे वह बाइर किया इसके उपर आप बाइक भी अपना वह करके साथ लेकर जा सकते हो टूरिंग के लिए यह टायर हैं यह प्यूल टैंक वगएरा यह चीज़ें कितने मज़ी किया है और यह लोग कैसी आती है इसकी और मेरे हैल में तो मैंने तो नहीं देखी पूरी हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम जो है यह एक फॉर्टी के उपर इन लोगों ने एक पूरा घर बना है कि जिसको ट्रैवलिंग क उपर बात करने ट्रक केमपर कहले या एक जीब के उपर बुरा घर बनाया है छे बंदे अराम से रह सकते हैं जिसमें वाश्रूम भी है बैड है काफी इंट्रस्टिंग वीडियो होने वाली है इस पर आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर आप लोगो लेते हैं कि क्या कॉंसेप्ट ता किस पे और फिर्स टाइम पूरी दुनिया के अंदर मैंने तो देखा है किसी ने भी नहीं बनाया है सारा हैंड मेड है और काफी इंट्रस्टिंग है बहुत ज़्यादा तो वीडियो लाजमी हैं तक देखना तो आएं चलेंज चलते हैं इसे बात करते हैं उनसे पूछते हैं और उनसे बात करते हैं यह कॉंसर्ट बताएं जी फर्स टाइम में देख रहा हूं कि यह जीब जो है एफजे फॉर्टी पे आपने यह सटप किया है तो इसके बारे में थोड़ी डिटेल देए हमें असर ऐसा है कि यह मुझे जो गाड़ी होती थी पहले हाइजेट जैपनिस जबा तो हम उसमें अकसर तीन चार दोस्ट गे और रात को सोना भी उसी में बस यह उसी से ट्रैवलिंग से हुए है तो फिर उस लियास से मतलब आगे इसको ना फिर हमने सोचा यार क्यों नहीं एक ऐसी गाड़ी हो कि जिसके पाकिस्तान गुमा जा सके और इस तरह गुमा फिरा जा सके तो काफी गाड़ियों का सोचा है फिर मतलब कोई गाड़ी इस तरह समझ नहीं आ रही थी तो फाइनली टोयटा जीप जिसे लोकल लेंगविज में कहते है और एफचे फोटी इसका चेसी कोड है टोयटा लैंड क्लूजर जितनी आईता का रही है सबसे टाफ है और पर दूसरा मेकैनिकली जो इसकी रिलाइबिल्टी है नौर्थ में कहीं भी आपको मतलब इसका काम क्यूंकि यह तो एक और लैंडिंग कॉंसेप्ट है ना तो यह वह सारा कॉंसेप्ट था पिर हमने गाड़ी ली गाड जो इसकी ऊपर फिर हमने यह केमपर बिल्ड का प्रॉसेश शुरू किया तकरीबान चार साल का इस गाड़ी को बनने में लगा टाइम और इसमें जो इंजन है वह आजाता है जी टोयटा कोस्टर में भी आता है और टोयटा डैना में भी आता है जो इसका एंजन है वह एर इसे से तेरह भी बोलते है और जो इसके साथ गेर बाक्स है वह एज 55 है जो बीजे 60 में आता है और इसकी फ्रंट सस्पेंशन है और की और उसस का जव हैर ही morningय काम हूँ है त्भ जू है कॉसे सारह कंबिनेशन कों इसका काम हुआ हुँ है ने है कुपर के और रिम जो हैं इसके चाइनीज हैं यह भी पर यह चाइनीज डीप डैश है तगरीबें यह 10 इंच इंच इस डीप रिम है और 17 इसका साइज है और फिर आ जाते हैं घाड़ी के उसके बाद पेंट के उपर पेंट हमारा यह सीन था कि इस पर एक औरी में आता है नड़ो ग्रे नाड़ो ग्रे तो वो करवाना था असल में वह बेस कोट वाला कलर सा तो उसमें बार में टचिंग मैसल में यह गाडि बनाई है रफ और टफ उस ट्रेन के हसाब से तो जहां भी जाएगी कुछ खराश इस तरह की चीज़्ें गाड़ी प्या सकती हैं तो वह यह पिर प्लेन कलर का कॉंसेप्ट यह रहा है रहा है लाइट सा हो मतलब आप देख रहे हैं जो प्लेंट की इसकी कंबिनेशन है वो चीजें की है और दूसरा बॉड़ी डिजाइन जो इसका है वो अगर देख लें गाड़ी की जो लाइन जा रही है टायरों से पीछे उपर अच्छा मज़े की बात यह है कि जो जितना डिजाइन है यह हमरा अपना है यह किसी का मतलब वस्तना लिया आप गूगल पर सर्च कर लें एफचे के उपर पहले तो केमपर दुनिया में बहुत कम बने में क्योंकि यह स्टॉक यह अपग्डेड लोगों ने काफी तरीकों से की वी है बरल एफचे के उपर जो केमपर है वो शायद कुछ दुनिया में अगर कुछ दो चार हों तो मैं नहीं क्या सकता है पकसान में यह फस्त है और दुनिया भी मुझे लगता है हम मेरे हैं गूगल तो इतना हास नी किया हुआ तो बरहल लगता है कि शायद यह एक जो डिजाइन है बाडी ले आउट है यह उनीक है उसके बाद आ जाते हैं जी इसके अभी इंटीर इसका रेडी नहीं है ऐसा है कि इसमें सिक्स परसन स्लिपिंग के पैस्टी है फिर इसमें इसके अंदर बात है और वाश रूम भी है पिर हाट वाटर है शावर है जो बेस कि बाज़्क केमपर में घर में आपको रहने के लिए वो सारी बेसिक निसेसरी उसमें डिली ही है इसमें इसमें का अउड़ौर शावर एहं वह सामने है अगर आप देखें तो उस जगह पर घृ ले क्रिल वाली जगह पर आपका एक टैंट लग जा het जिसको आउड़ोर शावर है आउनिंग इसकी अभी लगनी रहती है और काफी सारे इसके कुछ फीचर्स हैं जो इस गाड़ी में लगने रहते हैं तो इंशालला हो जब कंप्लीट होगी तो आपके साथ उसमें डिटेल में बताएंगे अच्छा ये फ्रेंड से में बताएं क इसका फेंडर चार इंच एक्स्टेंडेड है जो साइड फेंडर है औरीजिनल जो स्टॉक गाड़ी होती है उसे चार इंचेज एक्स्टेंडेड है पीस डल के खुले है तो इस वादा से गाड़ी की जो लुक है मौंस्टर ना वह आपको नजए और देखें टायर भी जो आरदास जालियां लाई थी वह सब राउंडेड शेप में थी यह वाइड ग्रिल ती जो 76 मॉडल में आती है और 76 मॉडल में राउंड आती है एक आती है बिल्कुल स्केर शेप में अब यह राउंडेड भी है और स्केर भी है और यह अभी तक मैंने किसी टूस में नहीं द बिल्कुल समझे लें कि आप कबाड चीजें थी तो इनको सारा कोई सफा करके इनकी डिटेलिंग करके यह चीज़ बनी है इवन कि जो उतार वाली जाली है जिस पर टोयटा लगा हुए यह भी इसकी औरिजनल स्टाउक पिंडी से कबाड की मार्कीर से हमने ना यह चीज़ उ इस गाड़ी में चीज़ लगे ना वो थोड़ा मार्कीट से आउट आफ दावे जाके हो काम क्योंकि लाइट्स इसकी अभी और भी असेसरिज मैंने लाई हुई है वो अभी अटेज नहीं क्योंकि अभी पेंट गाड़ी का फाइनल हुआ है तो जो मोटी मोटी चीज़ें था दोहजार दोती में हाँ कुछ लोगं को पता भी हो जो एफचे क्रूजर आती है तो बाखी किसी गाड़ी में तो वहमने किया कि हैं कि हमने इस गाड़ी के तीन वाइपर की है वैसे जो इसमे इसमें स्टॉक आते हैं वो इसके ओरिजनल दो वाइपर आते हैं और फिर जो इसके side mirrors हैं वो अगर आप जोम इन करके बता सके हैं side mirror की जगह हमने वो इसकी लगाई है जो फोकस रात के टाइम जो पॉइंट करती है लाइट पॉइंटिंग लाइट लगा दिए इस side पे लगी है उसी side पे लग जाएगी उसरे मोटरों में पीछे से बाड़ी थोड़ा सा 3-4 इंच वाइड है तो इसके जो ग्लासेज हैं जो इसके side mirror हैं तो वो थोड़े से लगे वे original है पर इन में 4 इंच का पीस डालके यह इसके साथ क्योंकि गाड़ी का back view लगाने के लिए एक और इसके उपर हम back view mirror लगाएंगे वह जो दो ऊपर लाइटें लगी है इसके साथ हम एक और इसका जो mirror है जैसे वह आपने देखा होगा बड़े ट्रकों के साथ लगे होते हैं जे उपर से वह लगाएंगे क्योंकि विजिबिल्टी गाड़ी की लेक तो लांग बाड़ी है उपर से और इनलाइट से थोड़ा सा साइट पर करव है इसका चेंज का तो वह इस वह से उसके अच्छा और इसमें एक और इंटरस्टिंग चीज़ है उपर चट पर अगर आप व्यू लगाएं वह उपर हम आपक बैठा है दम गूटर है उसका तो यह तकरिम पांच-छे फूट ऊपर चला जाता है जैक्स लगे हैं इसमें यह भी हम आपको खोल के बताते हैं अब बाकी है साइट से अब देखें तो स्लिपिंग बर्ट के साथ यह इसका गलास है अलब रोशनी के लिए फिर इंटरस्ट जो आप छोटा सवाना देखें यह सका वाटर रिफिल है जो इसमें फ्रेश फार होगा ना मिन्के नाने के लिए यह उसकी रिफिल के लिए फिर यह इसका डोट आ जाता है अभी अंटीर रीडी नहीं है तो इंशाल्ला वह बी आ अच्छा यह जो डोर के उपर कब्र लग 94 model coaster का है तो तक्रीबन ये चीजें सारी फैब्रिकेटेड और ये सारी चीजें पक्सान सी लेवी हैं जो चीजें नहीं नहीं बन सकती थी वह हमने कबार मार्केट से उठाई हैं और वही चीजें हमने लगाएंगे हैं फिर अगर साइड पर आ जाएं तो इसका रओ आ जाते हैं इसके अंदर ऑच्डोर किचन है वह ऑच्डोर किचन खुल के तो चार फुट आपका बाहरा जाएगा वेस्कि लाक्स हैं ये वंस बंद हो गया तो लाक है नहीं तो फिर ये बस खुल गया और बंद किया तो चाबी के बगएर ये कोई बटन प्रेस न यह लाग सिर्श चाबी लगेगी तो यह लाग खुलेंगे लाग खुलेगा इसमें एक बर्नर आपका सभी पानी के लिए और तीसरे नंबर पर बार्बीक्यु ग्रिल है और छोटा सा इसमें इसमें कंपार्टमेंट है स्टोरेज के लिए और वुड़ वाले के पास अमारी बाड़ी में इतने डेटेल्स में काम हुए हैं कि तिक में चार साल का अरसा लगा इसको कम्प्लीट करने में अगर आप पीछे जाते जाएं इसका अब यह देखें लाइट और लाइट के साथ नीचे आपका जैरी कैन होल्डर आ गया है यह 20 लिटर का इसमें जैरी कैन और यह लाइट का डिजाइन देख लें इसमें कर्व दिए यह टोटल हैंड मेड है और जो इसके सुराख हुए में यह ओल्सा से हुए में बाकि आप यह लाइटें चोटी देख रहे होंगे एंबर लाइट जिसे कहते हैं जो सर अमेरिकन ट्रक्स में इस तरह लगी होती ह चाहरे पिछे हैं जो गरों में इनवेटर रेसी होते है यह उसका ऊटर का वॉक्स है यह भी सी इन्सी हुआ हुआ वाक्स है बाकि इसकी जो बैंडिंग है वा है और भी फिंष बीच में यह घृ गाल्जад अजासे बने होइं होई हो आ, और बाकि जो इसका यह ग्रिल है ये ग्रिल इसकी ये प्लाजमा कटर पे हुई है हमने कराई ये डिजाइन उसके साथ स्पेर वील माउंट आ जाता है आपका स्पेर वील को हैंक करने के लिए नीचे ये जो आप प्रे देख रहे हैं ये खुल जाती है पीछे खुल के इसके उपर बाइक का एक बनावाय रिल कायु हैं दो 2 चीलो के दो उसके एलिपीजी के सिंडर होंगे जिससे गाड़ी सारी अंदर जो इसके अंदर बरनर रहे हैं और एग्वार्ट जो घ Els से चलेगा और इधर रहे हैं अपको इसकी बता दिघते हैं इस साइच भी लाइब के रिपील टुआ होगा यू स्जे ज फैब्रिकेशन रहती है इवन के ये स्टार्ट है सारा ये जो जबनेंटर है सिर्फ थोड़ा सा जो प्लग इन करते हैं वाइरिंग उसका एक जो माउंट है वो बनने वाले बाकी ये देखें अभी फैट्रोल किनेक्शन नहीं हो रहा है तो ये इसका स्टार्टिंग इसके अंदर इसकी वेंडिलेशन बनी हुए सिर्फ जैसे हमने इसका आइल चेंज या मैंटेनिस कोई करनी होगी तब इसको बाइर हम निकाल साथे हैं वरना कहीं अगर गाड़ी पार्क है अगर आप बाइर खोल के इसको अपरेट करना चाहते हैं तो ये बाइर से भी इस पाइप लंबा नहीं कर सकते थे वह जर्नेटर के साथ ही हमने उसका कर दिया और यह देखें असानी से यह स्लाइड होके अंदर चला जाते हैं एंड पर थोड़ा सामने आठ छोड़ा हुए थांके एक दम से बाइर ना निकल आ है वह रेलिंग थोड़ी से हमने टेड़ी क हाड किया है तांके जोड़ा जोर लगा के अंदर जाना पुड़ी केशन जोड़ेकर वोल्ड मीटर और स्टार्टर ही हमने आगे लिए हैं और यह जब उतार के वरीनल फ्रेम में भी रखना चाहिए तो जर्नेटर आप रख सकते हैं इससे ही होगा कि अगर हमारे पास कोई कि कहीं पे हम खड़े हैं होटल है पास कोई जग है अगर हमें 220 मिलती है तो हम उक अप कर लेंगे जिससे हमारा एसी चल जाएगा और ओवन और जो 220 की अप्लाइंसे से मुझे नहीं तो हम जर्नेटर स्टार्ट कर लेंगे दूसरी सोर्स में आ जाएगी जो चट पे सोलर प अधिये में यह गीजर का है इसका लॉक अभी नहीं लगा हुआ यह इस तरह पंच करके आप पुलेंगे इसमें हाट वार्डल गीजर आ जाएगा और इदर आपका शौवर आ जाएगा आप शब दे सकते हैं यह तरह पैस्स करेंगे यह बंद हो गया और इसमें लॉक आए एक लग से साइंस है क्योंकि स्मेल प्रूफ करने के लिए इसको तो यह असल में इसका ग्रे वाटर है और यह जो रेड वाल है इसका यह ब्लैक वाटर के तो इन दोनों को सिंग करने के लिए यह सिस्टम बना गया है वो जब आप इंटीर का बन जाएगा यह एक बड़ी चीज हाँ यह टायर बाइर से आये हों तो वह हो तो यह अमेरिकन है वर खुझी थे हमने पाकिस्तान सी है टोटली फैब्रिकेड हर किसम की चीज यह पाकिस्तान में होई है और हमारे अपने हाथों से विए सारी और यह जो इसका सिस्टम है इसके बड़ी डिटेल बैस चल और यह वाटर की इससृर नहीं होंगी ना दो फॉर पाइप पार का डिक पे देन को नहीं हो दोता और अब टैंट आरगा तो नहींगा उचल जाए को दो फा थे अशटरा उनिंग जैगा पापपण उच्द ल पॉस P.S. 1 अज़ चूबंसें पाड़िक कर घूल जाए है तो फ्री वे अब यह इस तरह को अगर इसको दूसी साइट से खोलने चाहते हैं इससे में अपको खुद से ही नाम दी है मैजिक रूफ का तो यह में आपको करके बता दूँगा कि इसमें मैजिक किया ही जो आगे वाला पापा पैज तीन तरीके से इसको सकते हैं वो जो तो वो इसका एक नेट लग जाएगा नेट लग के तो यह आपकी विंडिलेशन के लिए एक बड़ी जब रहा चीज बन जाती है फिर यह पीछे डबल बर्थ है वह उपर वाला बर्थ क्लोज हो जाता है वह जब इंटियर रेडी हो जाएगा आपको बताएंगे तो जब किसी ट्रेक जगह पे हो तो तब तक की बात करें के इस पर भी बाहर भार से जो आपने अभी रडी हो जगा जितना इस पे कितना एक लाग चेशान के पैसों की तो मैं क्या डिटेल पर प्रोजेक्ट है इसके पार्ट भी जैसे यह बनाना यह कोई मतलब इजी जाब तो है तो जो कारीगार अभीलेबल है मार्किट में वह भी आपको पता है फिर हर चीज के लिए पेशल चार्जिज तो अभी तक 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 50 लाग रपए तक गाड़ी पॉंच चुकी है विद सारे इसके हर्चे एंजिन जिसमें टाइज में कम्प्लीट गाड़ी आप कहा सकते हैं तकरीबन कुछ समान मेरे पास जिसमें पड़ा भी है अब गर में जैसे एसी पड़ा है अंदर फ्रिज इसके पड़ें इंटियर की काफी सरी चीजें मेरे पास पड़ी है तो वो सब्सक्राइब करना ये इसका पूरा डिटेल रिव्यू इसी चैनल पर आएगा तो लाजमी सब्सक्राइब करना आप लोग अने ठीक है और इन्शालला ऐसे ही मज़े मज़े की आप लोगे वीडियो लेकर आते रहेंगे चैनल सब्सक्राइब निक्या मस्ट सब्सक्राइब करो कि इसका नेक्स रिव्यू आने वाला है इंस्टाग्राम पर फॉलो नेक्स वीडियो मिलते हैं तब त